हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel ShubhaM E CLASSES में। आज की जो हमारी क्लास है वो हमारी जीके की स्पेशल क्लास होने वाली है और आज की क्लास में हम जीके के very very important question discuss करने वाले हैं। आज जितने भी प्रश्न ऐड किए हैं यहाँ पर सभी की सभी प्रश्न सेलेक्टिव और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। आपके एग्जाम में 100% यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मैं उम्मीद करूँगा सेशन आपको ज़रूर हेल्पफुल लगेगा। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। क्लास शुरू करने से पहले मैं आप सभी का दिल से धन्यवाद करना चाहूँगा। आज मैं जिस पोजीशन पे, जिस सिचुएशन पे खड़ा हूँ, मैं सिर्फ और सिर्फ आपके प्यार और सपोर्ट की वजह से ही खड़ा हूँ, राइट। एक टीचर ना कहकर मैं अपने आप को एक स्टूडेंट, एक लर्नर कहना ज़्यादा बेहतर समझूंगा, क्योंकि मैंने बस एक छोटा सा प्रयास किया था आपको आसान भाषा में समझाने के लिए और आपको हमारा पढ़ाया हुआ इतना पसंद आता है, आप इतना प्यार और सपोर्ट करते हैं कि आज हम जिस पोजीशन पे खड़े हैं सिर्फ और सिर्फ आपकी वजह से ही खड़े हैं, है ना। आगे भी अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिएगा। आज आप सभी को पता है 5 सितंबर है, अध्यापक दिवस है और आप सभी कमेंट बॉक्स में इस समय विश भी कर रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं इतनी सी बात बोलना चाहूँगा कि जो टीचर है शुभम सर, जो आगे आपने शब्द दिया है वो सब आप ही के प्रयासों से हुआ है, आप ही ने प्यार से दिया है। नहीं तो अगर आप मुझे अपना बड़ा भाई मानेंगे, शुभम भैया बोलेंगे तो और अपनापन सा लगता है। खैर, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इतना प्यार और सपोर्ट करने के लिए। ऐसे ही अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिएगा। चलिए अपनी क्लास आज की स्टार्ट करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले आपको ये वाला प्रश्न मैंने पिछली क्लास में होमवर्क के लिए दिया था, तो पहले इसको डिस्कस करेंगे। इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो जिन्होंने भी इसका आंसर लियोन दिया था, लियोन जो कि फ्रांस में है, उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलिए बढ़ते हैं आज की क्लास की तरफ। स्टार्ट करने से पहले एक बार फिर से आप सभी का धन्यवाद इतना प्यार और सपोर्ट देने के लिए। आज की जो हमारी क्लास है वो हमारी जीके स्पेशल क्लास होने वाली है और टोटल प्रश्नों की संख्या 30 है। टारगेट मैं आप सभी को आज 25 प्लस प्रश्नों का देने वाला हूं। सभी को टेस्ट बिल्कुल कंप्लीट लगाना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर, जल्दी से आंसर करिए। भारत में जिप्सम का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Rajasthan, Gujarat. Which state is the largest producer of gypsum in India? Answer match करिए। क्या सभी ने यहाँ पे ऑप्शन सी को आंसर किया है? जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर दिया है उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने है, नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कहाँ से होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जितने भी क्वेश्चन लिए हैं सभी की सभी सेलेक्टेड हैं। Where is the origin of Narmada river? Amarkantak, Nilgiri, Aravalli, Parasnath. क्या आंसर करेंगे?
नर्मदा नदी का उद्गम स्थल अमरकंटक की पहाड़ियों से होता है। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए जल्दी से इसका आंसर करिए। किस संविधान संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्य को संविधान में जोड़ा गया? ऑप्शन आपके सामने स्क्रीन पर हैं। अगर आपको आंसर के लिए समय चाहिए तो आप सेशन को रोक सकते हैं। By which constitutional amendment the fundamental duties were added to the carefully? तो बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के दौरान मौलिक कर्तव्य को संविधान में जोड़ा गया। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने स्क्रीन पर आंसर करिए। निम्नलिखित में से कौन सा भारत सरकार का संवैधानिक मुखिया होता है? Who among the following is the constitutional head of the government of India? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, इनमें से कोई नहीं। आंसर मैच करिए। जिन्होंने भी ऑप्शन बी को आंसर दिया है राष्ट्रपति, उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने स्क्रीन पर आंसर करिए जल्दी से। मोनालिसा किसकी विश्वविख्यात पेंटिंग है? ऑप्शन है Leonardo da Vinci, Angela Merkel, Hitler या फिर Karl Marx. Whose world famous painting is Mona Lisa? Option A जिन्होंने आंसर दिया है लियोनार्डो दा विंची, उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है जी। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए आपके सामने स्क्रीन पर। एक्जिमा नामक रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है जी? Which part of the body is affected by the disease called eczema? Eczema नामक रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर रहेगा, त्वचा। क्वेश्चन नंबर सेवन, विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? Which is the most populated country in the world? Bharat, America, China, Russia. उम्मीद है ये वाला प्रश्न किसी का भी गलत नहीं होगा। अकॉर्डिंग टू पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश चाइना है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है यहाँ पे। हमारा जो भारत है वो according to population second number पे है, ये पता होना चाहिए। और अकॉर्डिंग टू एरिया हमारा इंडिया जो है वो सेवंथ पोजीशन पर है। क्वेश्चन नंबर एट, कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं, इसका फैसला कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष, उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, संसद के सदस्य।
धन विधेयक आपको पता होना चाहिए अनुच्छेद 110 के अंदर वर्णित हैं और कोई भी विधेयक धन विधेयक है या फिर नहीं है, इसका फैसला लोकसभा अध्यक्ष करता है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, अर्जुन पुरस्कार किस वर्ष शुरू किया गया? In which year Arjuna award was instituted? 1950, 1951, 1961, 1985। देखिए अर्जुन पुरस्कार जो है यह स्पोर्ट के क्षेत्र में दिया जाता है। लगातार तीन साल तक बेहतर प्रदर्शन करने वाले को अर्जुन पुरस्कार मिलता है। इसकी शुरुआत 1961 में हुई थी। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर दस, महात्मा गांधी द्वारा साबरमती आश्रम की स्थापना कहाँ की गई? बेंगलुरु, नई दिल्ली, इलाहाबाद, अहमदाबाद। साबरमती आश्रम महात्मा गांधी द्वारा 1917 में स्टेब्लिश किया गया, ये पता होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट डाटा है। और कहाँ पर हुआ था? अहमदाबाद, गुजरात में। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है आपका। चलिए ग्यारह नंबर प्रश्न है आपके सामने, रामायण किसके द्वारा लिखी गई? Very very easy. Ved Vyas, Vishwamitra, Maharshi Valmiki, Dronacharya. Who wrote Ramayana? तो रामायण जो है यह महर्षि वाल्मीकि के द्वारा लिखी गई। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बारह है आपके सामने, भारत में ब्रह्मा जी का एकमात्र मंदिर कहाँ है? Where is the only temple of Brahma ji in India? Ajmer, Pushkar, Jaisalmer, Guwahati. जल्दी से बताइए भारत में ब्रह्मा जी का एकमात्र मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन बी करेक्ट आंसर रहेगा, पुष्कर राजस्थान में भारत में ब्रह्मा जी का एकमात्र मंदिर है। चलिएगा क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ बढ़ते हैं। हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? On what principle is the hydrogen bomb based? Option आपके सामने अवेलेबल हैं और जल्दी से आंसर करिए। हाइड्रोजन बम जो है यह आपका नाभिकीय संलयन पर आधारित है, अनियंत्रित नाभिकीय संलयन अभिक्रिया।
क्वेश्चन नंबर चौदह, आकाश में तारे हमें टिमटिमाते हुए क्यों प्रतीत होते हैं? इसके भी ऑप्शन हिंदी में है तो ऑप्शन बोल दिए जाएंगे। प्रकाश के परावर्तन के कारण, प्रकाश के अपवर्तन के कारण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण या फिर व्यतिकरण के कारण। आकाश में तारे टिमटिमाते हुए प्रतीत होते हैं रिफ्रैक्शन के कारण, राइट, यानी कि प्रकाश के अपवर्तन के कारण हमें आकाश में तारे टिमटिमाते हुए प्रतीत होते हैं। पंद्रह नंबर प्रश्न है, हरिप्रसाद चौरसिया किस वाद्य यंत्र बजाने में निपुण थे? सितार, तबला, मृदंग, बांसुरी। हरिप्रसाद चौरसिया कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? ऑप्शन आपका डी करेक्ट आंसर रहेगा, बांसुरी। क्या सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है? चलिए लास्ट में मुझे सभी का स्कोर कमेंट बॉक्स में चाहिए और इन तीस प्रश्नों के बाद एक प्रश्न होमवर्क का मिलेगा, होमवर्क भी लेकर जाइएगा। गांधी जी अपना राजनीतिक गुरु किसे मानते थे? लाला लाजपत राय, गोपाल हरि देशमुख, बाल गंगाधर तिलक या फिर गोपाल कृष्ण गोखले। गांधी जी अपना राजनीतिक गुरु किसे मानते थे? गोपाल कृष्ण गोखले को मानते थे। ऑप्शन आप सभी का डी यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर है जी। क्वेश्चन नंबर सत्रह है जी आपके सामने स्क्रीन पर, बंगाल का विभाजन किसके द्वारा किया गया? लॉर्ड माउंटबेटन, कैनिंग, कर्जन या फिर लॉर्ड लिनलिथगो। यह क्वेश्चन मैंने पिछली क्लास में डिस्कस करवाया था। बंगाल का विभाजन कब हुआ था? तो 1905 में हुआ था। किसके शासनकाल में? उस समय वायसराय कौन थे? कर्जन थे। ऑप्शन आपका यहाँ पर सी बिल्कुल राइट आंसर है। अठारह नंबर प्रश्न देखिए, निम्न में से किसे अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है? Very important, Rabindranath Tagore, Amartya Sen, Jagdish Chandra Basu या फिर Lala Hardayal. Who among the following has been awarded the Nobel Prize in Economics? 1998 में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में भारत के अमर्त्य सेन को नोबेल पुरस्कार दिया गया। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है आपका। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, किसे प्लास्टर ऑफ पेरिस का निर्माण होता है? What is made of plaster of Paris? P O P.
सही जवाब रहेगा आपका ऑप्शन ए, जिप्सम को 120 डिग्री सेल्सियस पर निरंतर गर्म करने पर पीओपी का निर्माण होता है, पीओपी में कन्वर्सन हो जाता है। 20 नंबर प्रश्न है आपके सामने, शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? Which is the largest endocrine gland in the body? यकृत, पिट्यूटरी, थायराइड, अग्नाशय। देखिए, अगर आपको बोलता सबसे बड़ी ग्रंथि तो आपको लीवर आंसर करना था, परंतु अगर आपको बोल रहा है सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि एंडोक्राइन ग्लैंड, तब आपका आंसर रहेगा यहाँ पे thyroid. Option C correct answer है। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर किया है? क्वेश्चन नंबर 21 आपके सामने, निम्न में से किस गैस का प्रयोग कैंसर के उपचार के लिए किया जाता है? Which of the following gas is used for the treatment of cancer? Helium, xenon, krypton, radon. Cancer के उपचार के लिए रेडॉन का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। हीलियम क्या है? सबसे हल्की गैस है। और ये चारों की चारों गैसें जो हैं ये कौन सी गैसें हैं? अक्रिय गैस हैं, इनको नोबेल गैस भी बोलते हैं, ये ध्यान रखिएगा। जीनॉन आपको पता है इसे स्ट्रेंजर गैस भी बोला जाता है। 22 नंबर प्रश्न है, हंटर आयोग की नियुक्ति किस घटना से संबंधित है? जालियांवाला बाग हत्याकांड, बंगाल विभाजन, सविनय अवज्ञा आंदोलन या फिर चिपको आंदोलन। The appointment of Hunter Commission is related to which event? Option A correct answer रहेगा, जालियांवाला बाग हत्याकांड से संबंधित है। जालियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को हुआ था, राइट। इसकी ही जांच के लिए हंटर आयोग की नियुक्ति की गई थी। क्वेश्चन नंबर 23 आपके सामने स्क्रीन पर और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, राष्ट्रीय पोषण संस्थान कहाँ है? Bengaluru, Ahmedabad, Hyderabad, Tamil Nadu. Where is the National Institute of Nutrition? राष्ट्रीय पोषण संस्थान जो है ये हैदराबाद में है जी। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा आपका।
सेशन को लाइक नहीं किया है, लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आपका कोई फ्रेंड आर्मी अग्निवीर की तैयारी करता है उसे हमारा चैनल ज़रूर शेयर करेंगे। और यदि आपको लगता है हमारा चैनल आपके लिए हेल्पफुल है, आप इस हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। क्वेश्चन नंबर 24 है आपके सामने, निम्न में से कौन सा नारा आचार्य विनोबा भावे द्वारा दिया गया? Which of the following slogan was given by Acharya Vinoba Bhave? Option है कर मत दो, संपूर्ण क्रांति, जय जवान जय किसान या फिर जय जगत। तो जय जगत का नारा आचार्य विनोबा भावे द्वारा दिया गया, आपका ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। 25 नंबर क्वेश्चन, समवर्ती सूची किस देश के संविधान से ली गई है? कनाडा, आयरलैंड, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण Africa. Concurrent list is taken from the constitution of which country? Option C correct answer होगा। आंसर मैच करिए, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। 26 नंबर क्वेश्चन, विनेश फोगाट का संबंध किस खेल से है? Vinesh Phogat is related to which sport? Hockey, cricket, कुश्ती, बैडमिंटन। आंसर कर दो जल्दी से, क्या आंसर करेंगे? विनेश फोगाट का संबंध कुश्ती से है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है आपका। चले आगे, 27 नंबर क्वेश्चन आपके सामने, 21 जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है? भारतीय युवा दिवस, विश्व रक्तदान दिवस, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस या फिर पृथ्वी दिवस। 21 जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है? आंसर मैच करिए। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को मनाया जाता है। क्या सभी ऑप्शन सी को आंसर दे रहे हैं? अब यहाँ पर देखिए, पृथ्वी दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष 22 अप्रैल को। विश्व रक्तदान दिवस मनाया जाता है 14 जून को। और भारतीय युवा दिवस, भारतीय युवा दिवस प्रतिवर्ष 12 जनवरी को मनाते हैं स्वामी विवेकानंद जी की जयंती पर। क्वेश्चन नंबर 28 आपके सामने है, रेडियो का आविष्कार किसने किया? Who invented the radio? Wheeler, Macmillan, Marconi, Daimler.
रेडियो का आविष्कार किया गया था मार्कोनी के द्वारा। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। मैकमिलन, मैकमिलन के द्वारा साइकिल का आविष्कार किया गया। क्वेश्चन नंबर 29 है आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन, सार्क का सचिवालय कहाँ स्थित है? Where is the secretariat of SAARC located? Dhaka, Kathmandu, New Delhi, Thimphu. देखिए यहाँ पर आपके दो प्रश्न इंपॉर्टेंट बनते हैं। अगर आपसे पूछ ले सार्क की स्थापना कब हुई और कहाँ हुई, सार्क की स्थापना हुई थी 8 दिसंबर 1985 को। क्लियर? कहाँ हुई थी? ढाका बांग्लादेश में हुई थी, ये पता होना चाहिए। ढाका बांग्लादेश में सार्क की स्थापना हुई। और कुछ लोग इसी को इसका हेडक्वार्टर बोल देते हैं, ऑप्शन में भी दे रखा है, तो ये आपको गलती नहीं करनी है, राइट। सार्क का हेडक्वार्टर सचिवालय कहाँ है? तो काठमांडू नेपाल में है। ऑप्शन आपका यहाँ पर बी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 30 है आज का लास्ट क्वेश्चन। इसके बाद एक क्वेश्चन होमवर्क के लिए दिया है, होमवर्क लेकर जाइएगा, पहले इसका आंसर करिए। प्रथम विश्व युद्ध के समय अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? Who was the president of America during the First World War? Answer match करिए, जो भी ऑप्शन सी को आंसर दे रहे हैं वुड्रो विल्सन, उन सभी का आंसर बिल्कुल राइट है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के समय अमेरिका के राष्ट्रपति वुड्रो विल्सन थे। तो यही था आपका आज का सेशन। बताइएगा सेशन कैसा लगा और इन 30 प्रश्नों में आज आपने कितने क्वेश्चन बिल्कुल करेक्ट आंसर किए हैं। ये क्वेश्चन होमवर्क का है, कल की क्लास में डिस्कस कर लेंगे। किस नदी को चीन का शोक कहा जाता है? Yangtze Kiang, Huang Ho, Siang, Mekong. Which river is called the morning of China? चलिए बताइएगा आज का सेशन कैसा लगा, इन 30 प्रश्नों में कितने क्वेश्चन बिल्कुल करेक्ट है। मिलते हैं कल किसी और अच्छे सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।